उदैपूर से इस वक्त की बड़ी खबर कॉंग्रेस पाशद मदन सिंग बाबरवाल की कार में तोड़ फोड कॉंग्रेस नेता गणेश शर्मा चला रहे थे कार पीछे से आ रही बस के अचानक ब्रेक लगाने से एक अन्य कार बस में जाबीडी एक्सिडेंट की आवाज सुनकर गणेश शर्मा ने कार रोकी तो आरोपी उन पर ही बरस पड़े कार में तोड़ फोड और पत्थरबाजी करते हुए गणेश शर्मा के साथ की मार पीट पार्शद मदन बाबरवाल के साथ कई कॉंग्रेसी पहुंचे सविना थाने पुलेस कर रही समझाईश का प्रयास उदैपुर से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जहां सविना थाना इलाके में कॉंग्रेसी पार्शद मदन सिंग बाबरवाल की गाड़ी पर कुछ लोगों ने पत्थरबाजी करते हुए मार पीट कर दी बताया जा रहा है कि उस समय कार गणेश शर्मा चला रहे थे तभी पीछे से आ रही बस ने अचानक ब्रेक लगाया तो एक दूसरी कार उस बस से जाबिडी जैसे ही गणेश शर्मा ने एक्सिडेंट की आवाज सुनी और उतर कर देखा तो लोग उन पर ही बरस पड़े और कार में पत्थर फेंकते हुए काँच पोड़ दिये साथ ही गणेश शर्मा के साथ भी मार पीट की गई है दोनों पक्ष घटना के बाद सवीना थाने पहुंचे हैं और पुलेस समझाईश का प्रयास कर रही है अरे हमने रिपोर्ट रही है प्रयास कर दोने बाद सब्सक्राइश का प्रया था इक पर पस्थर फेंकते हैं आद मेरी गाड़ी लेके मेरे घर से बार से 100-200 फिट आगे ही चले थे हमारे वरिष्ट कांग्रेस के निता गणेजी शर्मा जैसे निकले साथ सुनने में आग साइड में से बस आरी थी अचाना उसकी वज़े से पीछे कोई गाड़ी आरी तो उससे टकरा गी हमारी गाड़ी साइब जिस्तिति देख रहे हैं मेरी घाड़ी के कार भोटे मैं तो चाहता है इन लोगों के खिलाब सक्त कारें की जाए को भी अग्यात लोग है में तो जननल होस्पिटल में था मेरी पत्ती और बच्चे का फोना है पापा अपनी गाड़ी के साद यह अग्यात लोग बा कराने चर्वू